हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में मैं इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक कवर करूँगा, मतलब जो मैंने लास्ट में करा रहा हूँ, objective of financial management. Description में आपको लिंक मिल जाएगा सारी पुरानी वीडियोस का इस चैप्टर की और वो सारी वीडियोस का जो मैं अभी तक अपलोड कर चुका हूँ। तो देखो, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे financial management का ऑब्जेक्टिव क्या होता है, मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, financial management हम करते क्यों हैं। इसका सिंपल सिर्फ एक ऑब्जेक्टिव है और कुछ नहीं है, कुछ फैंसी नहीं है, इसका सिंपल एक है और मैं बोल्ड में लिख रहा हूँ, maximise, maximise shareholders, shareholders wealth. Basically ये क्या कहता है पॉइंट, ये कहता है कि आ, कम financial management का एक काम है और वो काम है, अल्टीमेट काम है कि शेयर होल्डर यानी कंपनी के ओनर्स की वेल्थ बढ़ाना। मेरे को हालाँकि सच्ची बताऊँ, अपने दिल की बात, मुझे ये कहना ही थोड़ा डम लगता है। बेसिकली ऐसा नहीं है financial management का काम है, पूरे बिजनेस का, हमारे बिजनेस की हर एक्टिविटी का, मार्केटिंग का, रिसर्च का, सबका यही काम होता है यार मेन कि जो कंपनी के ओनर्स हैं यानी कंपनी के फाउंडर्स यानी या फिर हम कहें ओनर्स, उनकी वेल्थ को मैक्सिमाइज करना, उनको ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग्स देना। इसका मैं आपको, और तभी मैं आपको एक और यहाँ पे चीज़ बताता हूँ, तभी आप जैसे न्यूज़ में देखते हो, आप हर जगह देखते होंगे, आप मूवीज़ में देखते होंगे कि कॉर्पोरेट्स को बड़ी बैड लाइट में दिखाया जाता है। जो बड़ी-बड़ी कंपनी होती है ना, बड़ा बुरा पोर्ट्रे किया जाता है, किया जाता है, जैसे कि ये, अ, कितना बुरा कर रही है लोगों के साथ। और कंपनीज को बुरा करना पड़ता है क्योंकि वो प्रेशर में होती हैं अपने ओनर्स के, वो प्रेशर में होती है अपने शेयर होल्डर्स के, और शेयर होल्डर्स के प्रेशर की वजह से उन्हें ऐसे एक्शन लेने पड़ते हैं जो सोसाइटी को हार्म करते हैं बट शेयर होल्डर्स को फायदा करते हैं। मैं यहाँ पे आपको एक प्रैक्टिकल बात बताता हूँ। देखो, एक कंपनी के शेयर होल्डर जो होते हैं, एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी के शेयर होल्डर जो कि स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट होती हैं, उनके शेयर होल्डर पूरे कंट्री में फैले हुए होते हैं। हर बंदा दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस सौ हज़ार दस हज़ार, जिसके जितने पास, जिसके पास जितना पैसा होता है उतने वो शेयर्स खरीद के बैठा होता है कंपनी के। अब हर शेयर होल्डर चाहता है कि उसके शेयर का, जिस कंपनी का वो शेयर लेके बैठा है उसका प्राइस बढ़े, तो इस वजह से कंप-, और अगर प्राइस नहीं बढ़ा तो वो शेयर बेच देगा। तो कंपनी को हमेशा अपने आप को प्रॉफिटेबल रखना पड़ता है हर कंपनी को, और इसी वजह से वो ऐसे ब्रूटल एक्शन लेती हैं जिनकी वजह से उनको बदनाम हुई मिलती है। जैसे कि मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ, जब एक कंपनी ले ऑफ अनाउंस करती है, ले ऑफ का मतलब क्या हुआ, जब एक कंपनी अनाउंस करती है कि हम अपनी बहुत एकदम, हम कह रहे हैं हम एकदम से हज़ार दो हज़ार लोगों को फायर कर रहे हैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन को, उनको हम निकाल रहे हैं, हर बंदा रोता है जब ऐसा होता है। जो एम्प्लॉयज़ फायर हुए हैं वो रोते हैं, जो मीडिया वाले होते हैं वो रोते हैं, उनके घर वाले रोते हैं, कंपनी को गालियाँ पड़ती हैं। बट आपको ये चीज़ नहीं पता होगी, और ये चीज़ मैंने एक बुक में पढ़ी थी, रिच डैड पुअर डैड जिस बुक का नाम है, कि ये चीज़ आपको नहीं पता कि शेयर होल्डर जब ले ऑफ अनाउंस होता है तो शेयर होल्डर खुश होते हैं, वो एक लौते बंदे होते हैं जो खुश होते हैं जब कंपनी से हज़ार दो हज़ार लोगों की जॉब से निकाला जाता है। क्यों? क्योंकि कंपनी को अब कम, कम खर्चा होगा और कम खर्चे का मतलब ज़्यादा प्रॉफिट, तो शेयर होल्डर्स की वेल्थ बढ़ेगी। तो कहने का यह मतलब है कंपनीज ब्रूटल एक्शन लेती हैं, बुरे एक्शन लेती हैं। क्यों? क्योंकि उनका मैक्सिमम मेन Objective होता है शेयर होल्डर्स की वेल्थ बढ़ाना, सिंपल। उसके अलावा उनको कुछ नहीं दिखता। अब मैं आपको यहाँ पे छोटे एक दो एग्जाम्पल देना चाहता हूँ प्रैक्टिकल लाइफ के, जिनको सुन के आपके शायद रोंगटे खड़े हो जाएं। पीवीआर सिनेमास, पीवीआर सिनेमास का 2006 में शेयर आया था। उस टाइम जब शेयर आया था तीन सौ रुपये का आया था। आज 2012 में, दो हज़ार सॉरी मैं क्या बोल रहा हूँ, 2016 में उसका शेयर बारह सौ रुपये की वर्थ रखता था। एक टाइम ऐसा था, अभी भी ग्यारह सौ बारह सौ की वर्थ रखता है। टीसीएस का, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, अगर आपको नहीं पता, इंडिया की बहुत बड़ी IT company है। 2004 में इनका शेयर आया था ढाई सौ रुपये के अराउंड, आज इनका शेयर सत्ताईस सौ रुपये, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड रुपीज़ की वर्थ रखता है। तो अब आप समझ सकते हो कि जिन लोगों ने इनके शेयर्स उस टाइम खरीद लिए थे, अब वो कितने करोड़पति बन चुके हैं, उनकी कितनी वर्थ बन चुकी होगी। सोचो उन्होंने कितना पैसा कमाया इन दस सालों में। तीन सौ का शेयर बारह सौ का, ढाई सौ का शेयर सत्ताईस सौ रुपये का। तो फिर मतलब मैं यहाँ पे आपको बस यही एनकरेज करना चाहता हूँ, शेयर मार्केट में ज़रूर इन्वेस्ट करो। जो लोग हमारे बड़े बूढ़े कहते हैं वो चीज़ मत सुनना, बस शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करो, जुआ मत खेलो, गैम्बलिंग मत करो, क्योंकि स्पेक्यूलेटर हमेशा हार के जाता है शेयर मार्केट से। तो objective of share, uh, financial management है maximise shareholder wealth. और शेयर होल्डर की वेल्थ कब बढ़ती है? सिर्फ एक केस में, जब शेयर का प्राइस ऊपर जाता है। Financial management और पूरी कंपनी का एक ही काम होता है, शेयर का प्राइस ऊपर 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 और, और ऊपर जाता जाए, बस ये होता है शेयर होल्डर की वेल्थ। इस तरीके से होती है मैक्सिमाइज, और कोई तरीका नहीं है कंपनी प्रॉफिट कमाए, उसको री इन्वेस्ट करे और शेयर का प्राइस ऊपर जाता जाए जाता जाए, इस तरीके से बढ़ती है शेयर होल्डर की वेल्थ। ऑल्दो मैंने इस वीडियो में मेरे को लग रहा है मैंने काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा नॉलेज बांट दी है और जो बहुत बहुत नेसेसरी और बहुत हेल्पफुल होगी आपके लिए। अब हम पढ़ते हैं last topic objective of, uh, financial management में कि कैसे, कैसे शेयर होल्डर्स की share holder, holders, holders wealth maximisation, मैं इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ, wealth maximisation is possible by, possible by, मतलब शेयर होल्डर की वेल्थ कैसे बढ़ती है। हमने अभी मैंने आपको बताया शेयर होल्डर की वेल्थ कब बढ़ती है, जब शेयर का प्राइस बढ़ता है। और शेयर होल्डर की वेल्थ कैसे बढ़ती है, इसके तीन पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट है ensuring availability of fund, ensuring availability, availability of funds of funds at reasonable cost. इस पॉइंट को मैं बिल्कुल नहीं समझाने वाला क्योंकि ये एग्जैक्ट पॉइंट मैं बिल्कुल बिल्कुल पिछली वीडियो में बिल्कुल एग्जैक्ट पॉइंट ये समझा चुका हूँ, तो मैं अब टाइम नहीं वेस्ट करूँगा। अगला पॉइंट है ensuring effective utilization of fund. Effective, ये हम बेसिकली बात कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट डिसीजन की, effective utilization of fund, utilization, utilization of, of funds. मुझे पता है मैंने कुछ फारसी सी लिख दी है, बट यहाँ पे मैंने लिखा है ensuring effective utilization of funds. अगर आप, आपको ये पॉइंट बुक में मिल जाएगा। ये बेसिकली हम इन्वेस्टमेंट डिसीजन की बात कर रहे हैं यहाँ पे कि हमें उस जगह पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए जहाँ पे हमारा कैश फ्लो अच्छा हो और हमें ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिले। और लास्ट पॉइंट है ensuring, ensuring safety of funds, safety of funds. यहाँ पे, यहाँ पे इस वाले पॉइंट में हम बेसिकली दो तरीके की सेफ्टी बात कर रहे हैं। एक हम बात कर रहे हैं सेविंग्स की, जो हमारे घर वाले हमें कहते रहते हैं कि सेविंग्स करो फ्यूचर के लिए, सेविंग्स करो, सेविंग करो। एक कंपनी को भी सेविंग करके चलनी चाहिए फ्यूचर के लिए कि कुछ मिस हैपनिंग हो जाए या फिर उन्हें कुछ एक्सपेंशन में किसी प्रोजेक्ट में काम आ जाए, कोई कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। और इंश्योरिंग, एक तो हम यहाँ पे सेविंग्स की बात कर रहे हैं और इंश्योरिटी सेफ्टी ऑफ फंड में हम जो अगला पॉइंट कहना चाहते हैं वो है कि अननेसेसरी, अननेसेसरी यूजेज ना हो फंड्स की। कहने का मतलब ये है कि हम बेफालतू में उल्टा सीधा पैसा ना उड़ा रहे हों, हमारे, हमारी कंपनी में बेफालतू का फर्नीचर, फ्लोरिंग्स और बड़े-बड़े शौक ना हो रहे हों। तो हमें अपने फंड्स जो हैं, हमारे पास जो पैसा है उसे वाइजली यूज़ करना चाहिए। हमें पैसा मेरी तरह नहीं यूज़ करना चाहिए कि जेब में पैसा है और उसे सारा खाने पीने में उड़ा दिया। और मैं आपको यहाँ पे एक हल्की सी प्रैक्टिकल एक अलग चीज़ बताना चाहता हूँ, एक प्रैक्टिकल बात बताना चाहता हूँ। मैंने कई सारे स्टार्टअप्स में इंटर्नशिप करी है, मतलब, अ, लास्ट ईयर्स में मैं कई सारे स्टार्टअप्स में गया हूँ। स्टार्टअप बेसिकली एक बिजनेस होता है जो स्मॉल स्केल पे स्टार्ट होता है बट वो बहुत बड़ा होना चाहता है, जैसे गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, ये भी एक स्टार्टअप थे। तो मैंने कई सारे स्टार्टअप में ये चीज़ ऑब्जर्व करी है कि वो क्या करते हैं, जैसे उन्हें 4-5 करोड़ की फंडिंग मिल जाती है, वो उस फंडिंग को अननेसेसरी उड़ाना चालू कर देते हैं। महँगा फर्नीचर, महँगे हम कंप्यूटर्स जिनकी उन्हें कोई ज़रूरत नहीं है, महँगे फ्लोर्स, लग्जूरियस जगह जाना, तो वो उस पैसे को बेफालतू में उड़ाना चालू कर देते हैं। और अल्टीमेटली जब आप बेफालतू में पैसा उड़ाते हो तो ऑब्वियसली बात है बिजनेस कंजूसी से चलते हैं। बिजनेस में आपको बहुत वाइजली फंड स्पेंड करने होते हैं। अगर आप बेफालतू में पैसा उड़ाओगे तो आपका बिजनेस ऑब्वियसली बात है फ्लॉप हो जाएगा। तो फिर हमें फंड्स को बेफालतू में नहीं उड़ाना चाहिए। तो इसके साथ हम इस चैप्टर की समाप्ति लेते हैं। आपको इस चैप्टर का कोई टॉपिक समझ ना आया हो तो मुझे कमेंट्स में बताना, मैं उसको समझाने की कोशिश करूँगा। तो बाय।